हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का Free Indian Coaching में स्वागत है। और जैसा कि आप लोग जानते हो कि इसके पहले मैं आपको इंग्लिश और विज्ञान का सॉल्यूशन दे चुका हूँ, जो कि आपके प्री बोर्ड पेपर हैं, जो कि रनिंग में है, यानी कि अभी चल रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको हिंदी का एकदम कंप्लीट सॉल्यूशन बता बताऊंगा, ठीक है। तो बस आपको वीडियो देखते रहना है और ये भी बताऊंगा कि पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पूर्णांक 80 का है, तो ये मेरी 100% गारंटी है कि आपको 80 में से 80 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। 80 में से 80 मार्क्स मिलेंगे यदि आप इस सॉल्यूशन को देख लेते हो। और अभी तक आपको पूरे यूट्यूब पर ये ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप मिलाते जाइएगा। मैं एक, एक बार फिर से बोल देता हूँ आपके लिए कि भाई ये वीडियो, इसके अलावा आपको यूट्यूब पर ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा कि आपको 80 में से टोटल 80 मार्क्स मिल जाए, क्योंकि ये सॉल्यूशन है जो जो मैंने खुद बनाया है और अपनी बुक गाइड किताब में से पूरा सॉल्यूशन बताया है, ठीक है, पूरा एकदम परफेक्ट रूप से। तो आप देख सकते हो पूरा पीडीएफ रूप में यहाँ पर देखिए पूरा सॉल्यूशन है, यहाँ पर आप देख सकते हो, देख सकते हो आप पूरा सॉल्यूशन एकदम परफेक्ट राइटिंग में यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा सॉल्यूशन दिया हुआ है। तो चलिए प्रश्न क्रमांक एक से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बस आप देखते रहिएगा, आपके 80 मार्क्स अभी से हिंदी में पक्के हो जाएंगे। हिंदी में आप टॉप करने वाले हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न क्रमांक एक से, ठीक है। और विज्ञान इंग्लिश का देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न क्रमांक एक, सही विकल्प चुनकर लिखिए। फर्स्ट दिया गया है भक्ति काल की समय सीमा बताना है। तो यहाँ पर फर्स्ट का क्या होगा, बा नंबर का होगा, संवत 1375 के संवत 1700 तक होगा, ठीक है, यानी कि बा नंबर का लगा देना, एकदम परफेक्ट होगा। दूसरे नंबर का रामचरितमानस की भाषा बताना है, तो इसका क्या होगा, इसका भी बा नंबर का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आता है तीसरा, रौद्र रस का स्थायी भाव बताना है, तो इसका क्या होगा, सा नंबर का होगा क्रोध, ठीक है, रौद्र का क्रोध होता है। फिर है नेताजी की मूर्ति लगवाई गई थी, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप देखिए, और इसमें से सही आंसर आपको लगाना है बा नंबर का, नगर पालिका द्वारा, ठीक है। पांचवा का दिया गया है चिकित्सालय का समास विग्रह होगा, तो इसका आंसर आपको सा नंबर का लगाना है, चिकित्सा के लिए आलय, तो क्या होता है चिकित्सालय, ठीक है। छठवां दिया गया है सांप निकलने पर डर कर भागे भोलानाथ आकार छिपे, तो यहाँ पर इसका सही आंसर आपको लगा देना है दा नंबर का, एकदम सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक दो। प्रश्न क्रमांक दो में रिक्त स्थान पूछे गए हैं, तो ध्यान से देखिए रिक्त स्थान। पहले में आपको अंतिम लगाना है, दूसरे में आपको अलंकार लगाना है, तीसरे में आपको आचार्य विश्वनाथ लिखना है, चौथे में आपको स्वयं लिखना है, इसके बाद में बाबूजी लिखना है यहाँ पर, ठीक है, छठवें नंबर में बाबूजी लिखना है, ठीक है। और इसके बाद में देखिए, इसके बाद में जो यहाँ पर यथाशक्ति दिया गया है ना पांचवा, तो इसमें क्या आएगा, इसमें से दिगु और अव्ययीभाव में से आपको देख लेना है और यहाँ पर इसका जापान हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये पांचवा बस आप देख लीजिएगा यथाशक्ति वाला कौन सा समास होगा, और बाकी के सभी सही हैं तो आप इनको लगा दीजिए, ठीक है।
तो यथाशक्ति है जिसमें आपको देखिए अव्ययीभाव समास हो सकता है, अव्ययीभाव तो देख लेना है आपको इसका बस। इसके बाद में देखिए यहाँ पर सही जोड़ी दी गई है तो ये भी मिला लेते हैं जल्दी से जल्दी। तो देखिए सही जोड़ी है, देखिए सही जोड़ी ऐसा मिलाना है कि जैसे कि फर्स्ट दी गई है तो इसकी आपको चार नंबर से मिला देना है जो कि यहाँ पर दी गई है चार नंबर, ठीक है। इस पृथ्वीराज दिया गया है दूसरे नंबर में तो इसका आपको मिला देना है इससे खा से, और तीसरे की आपको का से मिला देना है, चौथे की आपको गा से मिला देना है, पांचवें की आपको घा से मिला देना है यहाँ पर, और जो माता का अंचल बचा हुआ है इसे अड़ा से मिला देना है। इस प्रकार आपकी सही जोड़ी कंप्लीट हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हुए एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देखने वाले हैं। प्रश्न क्रमांक चार, ठीक है। प्रश्न क्रमांक चार के डायरेक्ट आपको सभी आंसर दिखाते हैं, तो एक बार आप क्वेश्चन मिला लीजिए कि आपका पेपर में यही क्वेश्चन दिए गए हैं कि नहीं, ठीक है। तो इसके आंसर आपको दिखाते हैं, तो चलिए देखते हैं। इसके बाद प्रश्न क्रमांक पाँच भी है, देखिए सभी के आपको रेगुलर आंसर बताते जा रहे हैं, तो आप पेपर को मिलाते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए नीचे देख लेते हैं, सभी आंसर दिए गए हैं पीडीएफ में, तो सभी के रेगुलर आंसर देखें। पहले तो आप प्रश्न क्रमांक चार के आंसर इसको जल्दी से जल्दी नोट कीजिए, ठीक है। लिखिए जल्दी से जल्दी इन सभी क्वेश्चन को, अच्छे से लिखना है, बेहतरीन राइटिंग में लिखना है आपको, ठीक है। पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको मैं बता रहा हूँ, तो बस देखते रहिएगा। और अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर लीजिए, और नए थे चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपने बे-, बेल नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार के सभी सब्जेक्ट के वीडियो में आपको देता रहा हूँ और देता आ रहा हूँ और देता रहूँगा, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको पीडीएफ भी देता हूँ, इस बात का आपको ध्यान रखना है। प्रश्न क्रमांक पाँच के उत्तर सत्य सत्य दिए गए हैं, ठीक है, एकदम परफेक्ट है, ठीक है, ये मेरी गारंटी है भैया, हंड्रेड परसेंट श्योर एकदम सही आंसर इस पीडीएफ में रखे गए हैं, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न क्रमांक छठवां। प्रश्न क्रमांक छठवां में देखिए भक्तिकाल की दो विशेषताएं लिखकर दो कवियों के नाम। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आप मिला लीजिए, पूरा एकदम परफेक्ट आंसर दिया गया है, आपको समझ में आ रहा होगा तो स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना है आपको जल्दी से और लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक सात, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक सात अच्छे से स्पष्ट रूप में दिया गया है, तो जल्दी से लिख लीजिए। प्रश्न क्रमांक सात टिक लगा हुआ है, यही लिखना है। प्रश्न क्रमांक आठ का अथवा यहाँ पर दिया गया है, तो इसे जल्दी से नोट कीजिए। प्रश्न क्रमांक आठ का अथवा का आंसर दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक नौ, प्रश्न क्रमांक नौ यानी कि छंद। यहाँ पर छंद की परिभाषा कितने प्रकार, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन का आंसर पूरा एकदम कंप्लीट रूप में दिया गया है, बस आपको स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है भैया, बहुत मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में, जल्दी से आपको सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हुए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो देखिए अगला क्वेश्चन आता है प्रश्न क्रमांक दसवां। तो प्रश्न क्रमांक दसवां है, आंसर लिखिए, एकदम परफेक्ट राइटिंग में दिया गया है, तो आपको जल्दी से जल्दी अच्छे से लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो जल्दी से नोट कीजिए इसे भी, दसवें का अथवा।
ठीक है, इसके बाद प्रश्न क्रमांक ग्यारह आता है, तो प्रश्न क्रमांक ग्यारह का आंसर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो इसे जल्दी से आप अच्छे से नोट कीजिए। ठीक है, काफ़ी मेहनत से ये पीडीएफ बनी है, तो मैं आपको ये पीडीएफ भी दूंगा, बट आपको कम से कम पाँच लोगों में इस वीडियो को शेयर करना होगा, तभी मैं इसका आपको पासवर्ड बताऊंगा। ठीक है, इसके बाद में देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन प्रश्न क्रमांक बारह। प्रश्न क्रमांक बारह आप देख सकते हो दिया हुआ है। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक बारह का उत्तर है ये, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट ले लिया ना आपने। इसके बाद अगला क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक तेरह, तो इसको मिलाइए और इसे अच्छे से लिख लीजिए। प्रश्न क्रमांक तेरह का अथवा का आंसर है ये, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो इसे अच्छे से नोट कीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक चौदह आता है समास, तो इसे भी लिखिए आप। प्रश्न क्रमांक चौदह का अथवा है, ठीक है, चौदह का अथवा, तो इसे भी आप नोट कीजिए जल्दी से। इसके बाद आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, तो प्रश्न क्रमांक पंद्रह को देख लीजिए आप। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, ठीक है, अच्छे से लिखना है आपको प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक सोलह। ठीक है, प्रश्न क्रमांक सोलह देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक सोलह, तो इसका आंसर लिख लीजिए आप, जल्दी से नोट कीजिए। प्रश्न क्रमांक सोलह का अथवा का उत्तर है, ठीक है, या तो आप वीडियो को रोक रोक कर भी लिख सकते हो, अदरवाइज आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन आता है प्रश्न क्रमांक सत्रह का अथवा, तो प्रश्न क्रमांक सत्रह का अथवा आप ध्यान से देखिए, प्रश्न क्रमांक सत्रह का अथवा है ये, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक अठारह का उत्तर। प्रश्न क्रमांक अठारह का उत्तर, तो इसे भी आप जल्दी से नोट कीजिए। प्रश्न क्रमांक अठारह का उत्तर है, अच्छे से लिखना है, बेहतरीन राइटिंग में आपको एक क्वेश्चन का आंसर लिख लेना है। ठीक है, प्रश्न क्रमांक अठारह, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक उन्नीस है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो इस इतने इतना लिखना है जितना कि यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न क्रमांक उन्नीस में। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक बीस का अथवा, प्रश्न क्रमांक बीस का अथवा है, ठीक है, तो इसका आंसर लिखिए, संदर्भ लिखना है, प्रसंग लिखना है, इसके बाद में यहाँ पर भावार्थ यानी कि व्याख्या दी गई है, तो इसे अच्छे से लिखना पड़ेगा आपको। ठीक है, इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक इक्कीस का अथवा नेताजी का चश्मा, तो इसमें संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या आपको अच्छे से लिखना है, ठीक है, ताकि पूरे में से पूरे मार्क्स मिले। जैसे कि यहाँ पर व्यवस्थित रूप से लिखा गया है तो आपको इसी प्रकार लिखना है, पहले संदर्भ लिखना है, फिर प्रसंग लिखना है, फिर व्याख्या लिखना है। ठीक है, प्रश्न क्रमांक इक्कीस यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो जल्दी से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, विशेष भी जो दिया गया है ये भी आपको लिख देना है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक बाईस। प्रश्न क्रमांक बाईस देख लीजिए और इसे अच्छे से नोट कीजिए, जल्दी से जल्दी अच्छे से लिखना है आपको। प्रश्न क्रमांक बाईस है, प्रश्न क्रमांक तेईस का उत्तर दिया हुआ है। प्रश्न क्रमांक तेईस, ध्यान से प्रश्न क्रमांक तेईस।
स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नारी शिक्षा का महत्व है, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक तेईस आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो बस देखते रहिएगा और लिखते रहिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार देखिए पूरे क्वेश्चन आपको बता दिए गए हैं प्रश्न क्रमांक एक से लेकर तेईस तक, सभी कंप्लीट रूप से आपको मैंने बताए हैं। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो देखिए आपके पेपर में इतने ही क्वेश्चन दिए गए थे प्रश्न क्रमांक तेईस तक, कंप्लीट रूप से आपको सभी बताए हैं हमने, ठीक है। तो आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। तो कम से कम आपको यार इतना हेल्प करना है, कम से कम पाँच लोगों में इस वीडियो को शेयर करना है, जो अपने दोस्त होंगे क्लास टेंथ में, तो उन सभी को आप कम से कम पाँच लोगों को इस वीडियो में शेयर कीजिए, ठीक है। तो मैं जल्दी से जल्दी इस पीडीएफ को टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। और साथ ही साथ आपको इंग्लिश का पेपर देखना है, वो भी डिस्क्रिप्शन में है, लिंक दी गई है। और आपको विज्ञान का देखना है, वो भी डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दी गई है, ठीक है। Thank you.